Hey everyone, welcome to my YouTube channel. तो आज मैं आप लोगों के लिए लेके आई WINTER SKINCAREroutine जो मैं खुद पर्सनली फॉलो करती हूँ। विंटर में ना हमारी स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई एंड क्रैकी हो जाती है, तो हमें उसका केयर करना बहुत ज़रूरी है। तो हमारा फर्स्ट स्टेप है क्लिनजिंग। इसके लिए मैंने लिया है रॉ मिल्क और कॉटन पैड। आप चाहो तो दूध में चंदन भी डालकर अपना फेस क्लीन कर सकते हो। दूध में लैक्टिक एसिड होता है जो हमारे फेस को नेचुरली क्लीन करता है और इसमें विटामिन डी भी होता है जो हमारी स्किन के इलास्टिसिटी को इंक्रीज़ करता है। मैं इसमें जितने भी प्रोडक्ट्स यूज़ कर रही हूँ वो सारे आपको घर में अवेलेबल मिल जाएंगे। इसको अच्छे से क्लीन कर लेना है। फिर हमारा नेक्स्ट स्टेप है स्टीमिंग। मैं रिकमेंड करूँगी कि स्टीमिंग आप वीक में एक बार ही करें। स्टीमिंग करने से हमारे पोर्स ओपन अप हो जाते हैं, जितने भी डर्टी पार्टिकल्स होते हैं वो बाहर आ जाते हैं। फिर इसको अच्छे से एक वेट वाइप से क्लीन कर लें। थर्ड स्टेप है लिप मास्क। मैंने इसमें लिया है coffee powder, raw milk and honey. आप इसमें चाहो तो शुगर पाउडर भी ऐड कर सकते हो अगर आपको लिप स्क्रबर बनाना है। मेरी लिप्स बहुत ही ज़्यादा ड्राई हो जाती विंटर में, तो मैं उसे अवॉइड ही करती हूँ। इसको अपने लिप्स पे लगा लें अच्छे से और अंडर आइज़ पे भी लगा सकते हैं, क्योंकि कॉफ़ी बहुत ही अच्छा फेस को एक्सफोलिएट करता है और उससे डार्क सर्कल्स भी हट जाते हैं। ये बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल है। आप चाहो तो इसे वीक में दो से तीन बार यूज़ कर सकते हो और इसका रिज़ल्ट सच में बहुत अच्छा आता है। मैं खुद पर्सनली इसे बहुत ही ज़्यादा यूज़ करती हूँ और इसको अच्छे से दस पंद्रह मिनट रखने के बाद एक वेट वाइप से पोंछ लें या आप पानी से फेस वॉश कर लें। फोर्थ स्टेप है एक्सफोलिएटिंग। मैंने इसमें लिया है rice powder, honey and milk. आप चाहो तो इसमें कुछ ड्रॉप लेमन के भी डाल सकते हो अगर आपकी स्किन सेंसिटिव नहीं है। अगर आपके पास राइस पाउडर नहीं अवेलेबल है तो आप चावल को पीस कर भी बना सकते हो। ध्यान रखिए चावल बहुत ही अच्छे से पीसा हुआ हो। हमने जब स्टीमिंग की थी हमारे पोर्स ओपन अप हो गए थे, तो राइस फ्लोर मास्क हमारी स्किन को बहुत अच्छे से एक्सफोलिएट करता है और जितने भी डर्टी पार्टिकल्स हैं वो सारे बाहर आ जाते हैं। इसको दस मिनट रखने के बाद अपने हाथों से जेंटली मसाज करें और वाटर से वॉश कर लें। हमारा नेक्स्ट स्टेप है फेस पैक। फेस पैक के लिए मैंने लिया है बेसन, हल्दी, honey and raw milk. Again आप इसमें नींबू के ड्रॉप्स डाल सकते हो अगर आपकी स्किन सेंसिटिव नहीं है तो इसका एक थिक लेयर लगा लेना है। अगर आपके फेस पे एक्ने, पिगमेंटेशन और स्किन डल है तो ये ग्लोइंग के लिए बहुत ही अच्छा रेमेडी है। आप इसको वीक में तीन से चार बार यूज़ कर सकते हो। लिटरली मैं बहुत ही ज़्यादा इसे यूज़ करती हूँ। विंटर्स में ही नहीं, ये समर्स में भी बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होता है। टेन टू फिफ्टीन मिनट्स रखने के बाद इसे वॉश कर लेना और आप देख सकते हो मेरे फेस पे कितना अच्छा ग्लो है। नेक्स्ट स्टेप है हमारी आइसिंग। आइसिंग डायरेक्ट अपने फेस पे ना करें। अगर आपकी स्किन सेंसिटिव है उसे एक टिश्यू पेपर, रुमाल या वेट वाइप्स में डाल के अपने फेस पे अप्लाई करें।
आइसिंग करने से हमारे फेस पे जो पोर्स ओपन अप हुए थे वो टाइटन अप हो जाते हैं और फेस पे हल्की रेडनेस आ जाती है तो उसकी टेंशन लेने की आपको ज़रूरत नहीं है। हमारा नेक्स्ट स्टेप है मसाज। मसाज करने के लिए मैंने भर भर के एलोवेरा जेल लगा लिया है। आप चाहो तो मॉइस्चराइज़र भी यूज़ कर सकते हो। फेस मसाज का आपको एक अलग से वीडियो चाहिए तो आप कमेंट करके बता सकते हो, मैं फुल फेस मसाज का एक अलग से वीडियो बना दूँगी। पहले हम करेंगे जॉ लाइन, चीक बोन्स, फिर under eyes massage. Under eyes massage करते टाइम आप ध्यान रखिए कि अपना रिंग फिंगर यूज़ करें, क्योंकि वहाँ स्किन बहुत ही ज़्यादा सेंसिटिव होती है और जेंटली मसाज करने की ज़रूरत होती है। अगर आप ये स्टेप थर्टी डेज़ फॉलो करते हो ना, आपकी स्किन में पक्का बहुत ज़्यादा अच्छा रिज़ल्ट आता है और आपकी स्किन टोन भी बहुत अच्छी हो जाती है। मैं ये वीडियो सेकेंड टाइम बना रही हूँ और वॉइस ओवर दे रही हूँ क्योंकि इस पे वीडियो पे कॉपीराइट लग गया था। जिन्होंने मेरी वीडियो लास्ट तक देखी, थैंक यू सो मच. अगर आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। Bye bye.